हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Glance Academy पर। दोस्तों, हम लोग जैसा कि अध्ययन कर रहे थे घटना चक्र की सीरीज जिसमें मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे थे, और आज हमारा टॉपिक होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस कार्यकारिणी को सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का अधिकार दिया गया था। और लाहौर में कांग्रेस अधिवेशन जब हो रहा था उन्नीस सौ उनतीस को, तो उसकी अध्यक्षता कर रहे थे कौन? जे एल नेहरू, यानी जवाहरलाल नेहरू जी। फरवरी 1930 में साबरमती आश्रम में हुई कांग्रेस कार्यकारिणी की दूसरी बैठक में महात्मा गांधी को इस आंदोलन का नेतृत्व सौंपा गया था। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को अपना प्रसिद्ध दांडी मार्च शुरू किया और उन्होंने साबरमती आश्रम यानी अहमदाबाद से चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह शुरू किया, यानी सत्याग्रह के लिए कूच किया। और 24 दिन, कितने दिन? 24 दिन की लंबी यात्रा के बाद वो 6 अप्रैल, ध्यान दीजिएगा, 6 अप्रैल, 6 अप्रैल 1930, ठीक है, तो कब किया उन्होंने? 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून भंग किया, क्योंकि 5 अप्रैल 1930 को पहुंच जाते हैं और 6 अप्रैल को कानून तोड़ते हैं, यानी कि नमक का खुद नमक बनाकर, और इस प्रकार नमक कानून तोड़कर उन्होंने औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया। सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के इस अभियान की तुलना नेपोलियन के एल्बा से पेरिस की ओर किए जाने वाले अभियान से की है। और किसने की है तुलना? सुभाष चंद्र बोस ने। एक अंग्रेजी समाचार संवाददाता बेल्स फ्रोड फोर्ड ने खिल्ली उड़ाई और कहा कि क्या सम्राट को एक केतली में पानी उबालने से हराया जा सकता है? इसके उत्तर में स्टेट्समैन समाचार ने पत्र में पत्र ने कहा, गांधी महोदय समुद्र के जल को तब तक उबाल सकते हैं जब तक कि डोमिनियन स्टेट्स नहीं मिल जाता। सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में पूरे देश में फैल गया और तमिलनाडु में तंजौर तट पर गांधीवादी नेता सी राजगोपालाचारू ने सी राजगोपालाचारी ने तिरुचेनगोड आश्रम से तिरुचिरापल्ली के वेदारण्यम तक नमक यात्रा की। वहीं 5 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी ने अपने नमक सत्याग्रह के तहत दांडी ग्राम पहुंचे और उन्होंने दांडी आए सभी देसी और विदेशी पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान धरसना नामक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे से पूर्व महात्मा गांधी को 5 मई 1930 को गिरफ्तार कर यरवदा जेल भेज दिया गया। वहीं उनके स्थान पर अब उनके स्थान पे अब्बास तैयब जी, अब्बास तैयब जी आंदोलन के नेता हुए। उनकी भी गिरफ्तारी के बाद श्रीमती सरोजनी नायडू 21 मई 1930 को धरसना नामक गोदाम पर धावे का नेतृत्व किया। और इस लोमहर्षक घटना का विवरण अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर, ध्यान देना सविनय अवज्ञा संबंधित कौन है, वेब मिलर ने प्रस्तुत किया। उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयं संगठन, जो है कि स्वयं सेवक संगठन स्थापित किया गया और इन्हें लाल कुर्ती यानी कि रेड शर्ट कहते थे। और लाल कुर्ती संगठन ने पठानों की राष्ट्रीय एकता का नारा बुलंद किया। किसकी एकता का? पठानों की एकता का। और अंग्रेजों से स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध आंदोलन संगठित किया। श्रमजीवियों की हालत में सुधार की मांग की।
और उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान पेशावर में गढ़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मणिपुर की जनजातियों ने भी सक्रिय भूमिका दिखाई थी। जैसे यहाँ पर आंदोलन का नेतृत्व नगा जनजाति, कौन? नगा जनजाति की महिला एक गैडिनलियू ने किया। इसे जिया तरंग आंदोलन भी कहा जाता है। दिसंबर 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उत्तरी बिहार के सारण जिले में चौकीदारी टैक्स के विरोध में, कौन से? चौकीदारी टैक्स के विरोध में प्रदर्शन हुआ। प्रदर्शनकारियों ने दमन चक्र की परवाह नहीं की। सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने रचनात्मक कार्यक्रम को महत्व दिया। अक्टूबर 1934 में गांधी जी ने अपना पूरा समय हरिजन उत्थान में लगाने के लिए सक्रिय राजनीति से स्वयं को हटाने का निश्चय कर लिया और सितंबर 1932 में गांधी जी ने हरिजन कल्याण हेतु अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग, ध्यान दीजिएगा ये किसने स्थापित की है, तो अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग, और ये 1932 में स्थापित हो रही है, की स्थापना हुई और हरिजन नामक एक साप्ताहिक पत्र का भी प्रकाशन किया। तो ये दोनों ही काम मुख्य रूप से गांधी जी ने किए हैं। तो आइए अब हम इस पे संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है यहाँ पर, किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? तो जो लाहौर का सत्र हो रहा था 1929, तो वहाँ पे ये जो है कि अधिकार दिया गया था। यहाँ लिखता है कि 1929 में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस कार्यकारिणी को सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का अधिकार दिया गया था। फरवरी 1930 में साबरमती आश्रम से हुई कांग्रेस कार्यकारिणी की दूसरी बैठक में महात्मा गांधी को इस नेतृत्व, इस आंदोलन का नेतृत्व सौंपा गया। दूसरा प्रश्न है, दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से क्या प्रारंभ हुआ? तो दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ, जो कब प्रारंभ होता है? 6 अप्रैल। ये ध्यान दीजिएगा, इसकी डेट 6 अप्रैल मानी जाती है, ओके, क्योंकि जिस दिन निकले थे उस दिन नहीं, बल्कि जिस दिन उन्होंने कानून तोड़ा था, नमक बनाया था 6 अप्रैल को, उस दिन इसका आंसर माना जाता है। महात्मा गांधी 12 मार्च 1930 को अपनी प्रसिद्ध दांडी मार्च शुरू किया और उन्होंने साबरमती आश्रम से चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया। 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून भंग किया और इस प्रकार नमक कानून तोड़कर उन्होंने औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन की गांधी जी के नेतृत्व में पूरे देश में फैल गया और तमिलनाडु में गांधीवादी नेता जो कि सी राजगोपालाचारी थे, इन्होंने भी तिरुचिरापल्ली से वेदारण्यम तक की नमक यात्रा की थी। अगला प्रश्न तीसरा, दांडी यात्रा शुरू की गई थी, कब शुरू की गई थी? तो 1930 में। और कब की गई थी 1930 में? तो 12 मार्च 1930 को प्रारंभ की गई थी। चौथा प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में गांधी जी ने दांडी मार्च प्रारंभ किया था, कब किया था? तो 12 मार्च 1930 को प्रारंभ किया था और 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून बनाकर तोड़ा था, नमक का कानून। तो अगले प्रश्न की ओर देखते हैं।
गांधी जी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी, कहाँ से की थी? साबरमती आश्रम अहमदाबाद से। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो ध्यान दीजिएगा दांडी पहुंचकर जो है कि, क्योंकि साबरमती आश्रम से तो इन्होंने शुरू की थी 12 मार्च को यात्रा, और दांडी पहुँचे थे 5 अप्रैल को। फिर उसके बाद जो है कि क्या होता है, 6 अप्रैल को ये कानून बनाते हैं, कौन सा, मतलब नमक कानून को तोड़ते हैं। तो दांडी से इन्होंने आंदोलन को प्रारंभ किया। सेवेंथ प्रश्न है, निम्नलिखित प्रांतों में से किस प्रांत के सत्याग्रहियों की संख्या महात्मा गांधी के दांडी कूच में सर्वाधिक थी? तो गुजरात से जो है कि सर्वाधिक थी, गुजरात से सर्वाधिक। तो पढ़ लेते हैं इसको भी कि 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने दांडी यानी गुजरात में समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन करके सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने के उद्देश्य से अपने साबरमती आश्रम यानी अहमदाबाद से चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया। भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय की वेबसाइट पर महात्मा गांधी को समर्पित गांधी हेरिटेज पोर्टल पर सभी सत्याग्रहियों की सूची नाम सहित उपलब्ध है और इस सूची के अनुसार राज्य एवं सत्याग्रहियों की संख्या निम्न अनुसार थी। जिस तरीके से कौन-कौन लोग शामिल हुए, तो आप यहाँ देखोगे कि गुजरात से जो है कि सबसे अधिक लोग शामिल हुए थे। गुजरात से कितने थे? तो 32 लोग थे। महाराष्ट्र से 13 लोग, उत्तर प्रदेश से 8, कच्छ से 6, केरल से 4, पंजाब से 3। तो इस तरीके से ये जो है कि कुछ लोगों के नाम हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 है, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था? तो सरोजनी नायडू ने लिया था, कमला चट्टोपाध्याय ने लिया था, वहीं राजकुमारी अमृत कौर ने। तो उपयुक्त से सभी, सभी लोगों ने मुख्य रूप से इसमें भाग लिया था, पार्टिसिपेट किया था। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को अपना प्रसिद्ध दांडी मार्च शुरू किया। उन्होंने साबरमती आश्रम से चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया। 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद उन्होंने 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून भंग किया और इस प्रकार नमक कानून तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो शुरू हुआ वो कब हुआ है? तो 6 अप्रैल को हुआ है। और सविनय अवज्ञा आंदोलन में महिलाओं की व्यापक भागीदारी रही। उपयुक्त सभी महिलाओं सरोजनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, कमला देवी चट्टोपाध्याय ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह में भाग लिया था। ओके, और दूसरा प्रश्न मतलब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है 9, निम्नलिखित में से किस जन आंद-, किस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी गई? तो किसमें मानी गई? तो नमक सत्याग्रह। ध्यान दीजिएगा, वैसे तो स्वदेशी आंदोलन से शुरू हो जाता है इनका भागीदारी करना, स्वदेशी आंदोलन से, लेकिन जो है कि इनकी जो मुख्य रूप से अगर आप भूमिका देखोगे, जैसे मान लीजिए एक मैं एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बताऊं कि, अम, अगर मान लेते हैं कि हम अगर स्वदेशी आंदोलन की बात करेंगे तो स्वदेशी में तो मान लीजिए कि बहुत कम थी, फिर वहाँ से जो है कि और जो है कि आगे हम बढ़ेंगे तो कितना देखेंगे कि धीरे धीरे असहयोग आंदोलन में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया, और फिर असहयोग आंदोलन के बाद जो है कि और आगे बढ़ते हैं तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में काफ़ी जो है कि महिला शामिल हुई थी इसमें। और अगले प्रश्न को देखते हैं, महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किया था। कब किया था? तो दांडी से किया था। महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किया था तो दांडी से कर दिया था। आगे देख लेते हैं। महात्मा गांधी 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से 80 सहयोगियों के साथ पैदल चलकर 24 दिनों में लगभग 390 किलोमीटर यानी 241 किलोमीटर की यात्रा कर दांडी पहुँचे, यानी गुजरात के नवसारी जिले में स्थित पहुँचे, जहाँ 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने नमक उन्होंने नमक कानून भंग कर सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किया। अगला प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ, कब शुरू हुआ भाई? तो दांडी मार्च के बाद हुआ। और दांडी मार्च जब कम खत्म होता है, 5 अप्रैल को खत्म होता है ये दांडी मार्च, और फिर कानून कब बनता है, मतलब तोड़ते हैं तो 6 अप्रैल को इन्होंने कानून तोड़ा, ठीक है, समुद्र तट पे नमक बना के। क्वेश्चन नंबर 12 को देखते हैं। दांडी मार्च शुरू किया गया था, कब शुरू किया गया था? तो नमक कानून तोड़ने हेतु किया गया था। किसके लिए किया था? मतलब नमक कानून तोड़ने हेतु किया गया था। और अगला प्रश्न है, ऐतिहासिक दांडी मार्च का संबंध, ऐतिहासिक जो दांडी मार्च है उसका संबंध किससे था? तो नमक कानून को तोड़ने से किया गया था। और दांडी यात्रा कितने दिन चली थी? दांडी यात्रा कितने दिन चली थी? तो 24 दिन चली थी। कितने दिन? 24 दिन। सबसे पहले कौन सी घटना घटी? सबसे पहले कौन सी घटना घटी? तो साइमन कमीशन का आगमन हुआ था और दांडी मार्च, भारत छोड़ो आंदोलन, गांधी इरविन समझौता। तो ये ऐसे तो नहीं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए व्याख्या में ही दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए, दांडी मार्च का जो प्रारंभ हुआ वो तो हुआ 12 मार्च 1930 को। साइमन छोड़ो मतलब भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942, साइमन कमीशन का आगमन 3 फरवरी 1928 और गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931। ये डेट इंपॉर्टेंट है, इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ से अलग-अलग प्रश्न बन जाते हैं। और इसमें आप देखेंगे कि सबसे पहले जो घटना हुई थी वो साइमन कमीशन के भारत आने की हुई थी। फिर उसके बाद जो है कि गांधी इरविन समझौता होता है, देन आफ्टर उसके बाद आप देखेंगे कि दांडी मार्च होता है और फिर भारत छोड़ो आंदोलन होता है। ओके, तो ये जो है कि, और अगला प्रश्न है यहाँ पे, अगला प्रश्न है कि क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्सटीन है, तो ये क्या कहता है? भारतीय इतिहास में 6 अप्रैल 1930 की तिथि जानी जाती है। किस लिए जानी जाती है भाई भारतीय इतिहास में 6 अप्रैल की तिथि? तो ये आप देखेंगे कि महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च हेतु, तो बिल्कुल सही बात है। और अगला प्रश्न आप यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर, अच्छा पहले यहाँ पे इसकी व्याख्या पढ़ते हैं कि 6 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी ने दांडी में एक मुट्ठी नमक हाथ में लेकर सिविल नाफरमानी आंदोलन यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का श्री गणेश किया। और सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के इस अभियान की तुलना नेपोलियन के एल्बा से पेरिस की यात्रा यानी किए जाने वाले अभियान से की है। एक अंग्रेजी समाचार संवाददाता ब्रेल्सफोर्ड ने खिल्ली उड़ाई और कहा कि क्या सम्राट को एक केतली पानी में उबाल उबालने से हराया जा सकता है? पानी क्यों उबाल रहे थे? क्योंकि समुद्र के पानी को उबालने से ही जो है कि नमक की प्राप्ति होती है। और इसके उत्तर में स्टेट्समैन समाचार पत्र ने कहा कि गांधी महोदय समुद्र के जल को तब तक उबाल सकते हैं जब तक कि डोमिनियन स्टेट्स नहीं मिल जाता है। अगला प्रश्न है यहाँ पे 17, महात्मा गांधी द्वारा नमक आंदोलन वर्ष 1930 में चलाया गया था, बिल्कुल सही है। और महात्मा गांधी का उद्देश्य कि गरीबों को नमक मुफ्त उपलब्ध हो सके, तो यह बात भी दोनों ही सही है यहाँ पे क्या। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि महात्मा गांधी का उद्देश्य था कि गरीबों को नमक मुफ्त उपलब्ध हो सके, तो ऐसा नहीं है। नमक तो बस उन्होंने एक कारण बनाया यानी आधार बनाया, क्योंकि नमक एक ऐसी चीज़ थी जो हर घर में प्रयोग होती है, लेकिन नमक फ्री उपलब्ध हो सके ये कोई मुख्य कारण नहीं था, बल्कि अपनी मांगों को पूरा करा सकें और आज़ादी के लिए जो है कि आगे बढ़ सकें। जैसे 6 अप्रैल 1930 को दांडी में नमक कानून तोड़ा और यहाँ पे आंदोलन शुरू करने से पहले गांधी जी ने वायसराय इरविन को, जो उस समय वायसराय थे भारत के, 11 मांगे रखी थी इनके सामने, और उसमें नमक कर एवं नमक पर सरकारी एकाधिकार की समाप्ति की मांग की गई थी, न कि गरीबों को मुफ्त नमक उपलब्ध कराने की बात थी। अगला प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? महात्मा गांधी को नमक कानून तोड़ने के विरोध में सजा नहीं दी गई थी। मदन मोहन मालवीय जी, देवदास गांधी और के एम मुंशी को नमक कानून तोड़ने पर सजा दी गई थी। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि आंसर हो जाएगा बी, कि बी वाला तो सही है, पहला गलत, क्योंकि इन्हें क्या किया गया, गिरफ्तार कर लिया गया था, और जब गांधी जी को गिरफ्तार किया गया था तो नमक कानून तोड़ने के अपराध में ही गिरफ्तार किया गया था। यहाँ पर आप देखेंगे कि 6 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी ने दांडी नवसारी जिला यानी कि गुजरात में एक मुट्ठी नमक हाथ में लेकर नमक कानून का उल्लंघन किया। महात्मा गांधी को नमक कानून तोड़ने के विरोध में ब्रिटिश सरकार द्वारा गिरफ्तार करके यरवदा जेल भेज दिया गया, और इस प्रकार प्रश्न एक में जो दिया हुआ कथन है वो गलत हो जाएगा, जबकि नमक कानून तोड़ने पर ब्रिटिश सरकार द्वारा मदन मोहन मालवीय, देवदास गांधी और के एम मुंशी को भी सजा दी गई थी। अगला प्रश्न यहाँ पे, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन किससे संबंधित है? तो यह कथन जो है कि गांधी की दांडी यात्रा से संबंधित है। अगला प्रश्न यहाँ पर व्याख्या है कि 5 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी अपने नमक सत्याग्रह के तहत दांडी ग्राम पहुंचे और उन्होंने दांडी आए सभी देसी विदेशी पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ। 20 प्रश्न है, गांधी जी के दांडी मार्च के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पे गलत कथन पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा यह साबरमती आश्रम से दांडी ग्राम तक का एक मार्च था, यह तो सही है। नमक कर का विरोध करना इसका विशेष प्रयोजन था, यह भी सही है। समुद्र के किनारे पहुंचकर गांधी जी ने नमक बनाया था, या यह पूरी तरह से पैदल मार्च था। देखिए समुद्र के किनारे पहुंचकर गांधी जी ने नमक बनाया था, यह यहाँ पर असत्य हो जाएगा। क्यों लिख रहा है असत्य, तो पढ़ते हैं।
गांधी जी ने दांडी में तट, समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन करके सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किया था। नमक को इस आंदोलन का एक मुख्य मुद्दा बनाया गया क्योंकि सरकार ने इस अति आवश्यक वस्तु की बिक्री को नियंत्रित कर रखा था और उस पर करारोपण यानी कि टैक्स लगा रखा था, जिसका गरीबों पर अत्यधिक प्रतिकूल प्रभाव पड़ता था। और 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने दांडी मार्च शुरू कर किया था। उन्होंने अपने साबरमती आश्रम यानी अहमदाबाद से राष्ट्रीय नमक सत्याग्रह संस्कृति मंत्रालय के तहत कहा गया है, ने दांडी मार्च में गांधी जी के 80 सहयोगियों, गांधी सहित कुल इक्यासी की सूची दी गई थी, जबकि इतिहास की अधिकांश पुस्तकों में इसकी संख्या के बारे में बताया था तो अठहत्तर दिया जाता है। ओके, तो आगे देख लेते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन महात्मा गांधी की दांडी यात्रा के विषय में गलत है? यह पूर्णतः पैदल यात्रा थी, साबरमती आश्रम से प्रारंभ होकर इसका समापन दांडी में हुआ। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट तो अभी सही हैं। यहाँ पर देखते हैं, साबरमती आश्रम की समूची यात्रा जो चौदह दिन में समाप्त, चौबीस दिन में खत्म हुई और इसकी शुरुआत पंद्रह मार्च 1930 को हुई थी, तो ये गलत है क्योंकि ये बारह मार्च को हुई थी। कब हुई थी? बारह मार्च 1930 से शुरू हुई थी। अगला प्रश्न है यहाँ पे, नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान किसने लिया था? जब यह गिरफ्तार हो गए थे तो अब्बास अब्बास तैयब जी ने लिया था, और जब अब्बास तैयब जी भी गिरफ्तार हो गए थे तो सरोजिनी नायडू ने जो है कि इस नेतृत्व किया था इसको। ओके, तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। ट्वेंटी थ्री प्रश्न है, महात्मा गांधी धरसना नामक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे के समय कहाँ थे? तो जब धरसना का गोदाम का कांड हो रहा था तो उस समय गांधी जी ऑलरेडी यरवदा जेल में थे, क्योंकि उनको पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान धरसना नामक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे से पूर्व महात्मा गांधी को 5 मई 1930 को गिरफ्तार कर यरवदा जेल भेज दिया गया था। उनके स्थान पर अब्बास तैयब जी आंदोलन के नेता हुए और जब उनकी भी गिरफ्तारी हो गई तो श्रीमती सरोजिनी नायडू ने 21 मई 1930 को धरसना नामक गोदाम पर धावे का नेतृत्व किया और इस लोमहर्षक घटना का विवरण अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर ने प्रस्तुत किया है। 24 प्रश्न, आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन के में भाग लेने के लिए प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे? तो पहली बार वो सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने के लिए गिरफ्तार हुए थे। हालांकि गिरफ्तार तो कई बार हुए, लेकिन यहाँ लिख रहा है कि आचार्य विनोबा भावे गांधी जी के निकट सहयोगियों में से एक थे और गांधी जी द्वारा संचालित विभिन्न आंदोलनों में उन्होंने भाग लिया। वर्ष 1930 में वे सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने के दौरान प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे। कब हुए थे? प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे। अगला प्रश्न है यहाँ पे, गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया वह था वेब मिलर। ठीक है, जिसे ठहराया था वो कौन था? वेब मिलर था। तो पढ़ते हैं यहाँ पे कि वेब मिलर एक अमेरिकी पत्रकार था जिसे गांधी जी ने दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था। धरसना की विभत्स पुलिस जातियों का उल्लेख करते हुए इसने लिखा कि संवाददाता के रूप में मैंने पिछले 18 वर्ष में असंख्य नागरिक विद्रोह देखे हैं।
दंगे, गली कूचों में मारकाट एवं विद्रोह देखे, लेकिन धरसना नामक, धरसना जैसा भयानक दृश्य मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा। ठीक है, कभी नहीं देखा। उस विदेशी पत्रकार का नाम बताइए जिसने धरसना साल्ट वर्क्स पर सत्याग्रह के बारे में समाचार दिए। तो विदेशी पत्रकार कौन है जो है कि वेब मिलर, क्योंकि इसी ने जो है कि पूरी जानकारी दी थी। अगला प्रश्न है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन दांडी मार्च में महात्मा गांधी के साथ था? यहाँ पे H N Balfour, Webb Miller, G Slocum और जेम्स पॉटसन। तो यहाँ पे वेब मिलर साहब जो है कि यहाँ पर थे। अगला प्रश्न है यहाँ पे, इनमें से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक अभियान संगठित किया था? तो सी राजगोपालाचारी ने किया था। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने गुजरात के दांडी तट पर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन किया और इसी के साथ संपूर्ण देश में सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ हुआ। समस्त देश में नमक कानून उल्लंघन संबंधी अभियान संचालित किए गए। तमिलनाडु में तंजौर के समुद्री तट पर चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने तिरुचिरापल्ली से वेदारण्यम की नमक यात्रा प्रारंभ की और 30 अप्रैल को इनको गिरफ्तार करने के लिए करने के बाद भी यह आंदोलन इनके समर्थकों द्वारा चलता रहा। अगला प्रश्न है यहाँ पर 29 प्रश्न नंबर, भारतीय स्वाधीनता संघर्ष के दौरान रेड शर्ट यानी कि लाल कुर्ती के नाम से भी पहचाने जाने वाले खुदाई खिदमतगारों ने आह्वान किया। किसका आह्वान किया? उत्तर पश्चिमी के पख्तून जनजातीय क्षेत्रों को अफगानिस्तान के मिलाकर एक करने का, यह भी गलत है। उपनिवेशी शासकों को आतंकित करने और अंत में उन्हें हटा देने के लिए आतंकवादी युक्तियों और तरीकों को अपनाने का, या फिर आगे देखते हैं हम लोग कि राजनैतिक और सामाजिक सुधार के लिए साम्यवादी क्रांति विचारधारा अपनाने का, या पठान क्षेत्रीय राष्ट्रवादी एकता का और उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष का। तो डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि अगर हम पढ़ते हैं इनके बारे में तो उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयं संगठन स्थापित किया गया था और इन्हें लाल कुर्ती के नाम से भी जाना जाता था। लाल कुर्ती संगठन ने पठानों की राष्ट्रीय एकता का नारा बुलंद किया, अंग्रेजों से स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध आंदोलन संगठित किया तथा श्रमजीवियों की हालत में सुधार की मांग की। ध्यातव्य है कि जब अन्य प्रांतों मुसलमान स्वयं को सत्याग्रह से अलग रख रहे थे, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो यहाँ पर यह बात समझ में आती है कि मुसलमानों ने सत्याग्रह से स्वयं को अलग रखा था, लेकिन पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत यानी अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में मुसलमान यहाँ पर एकजुट थे इनके साथ। और अगला प्रश्न है यहाँ पे, लाल कुर्ती, लाल कुर्ती दल संगठित किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो अंग्रेजों को निकालने के लिए किया गया था। ये जो है कि किसके लिए? अंग्रेजों को निकालने के लिए। अगला प्रश्न है, लाल कुर्ती आंदोलन के नेता कौन थे? तो यहाँ पे खान अब्दुल गफ्फार खान साहब इनके नेता हो।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया था? तो अब्दुल गफ्फार खान ने संगठित किया था यहाँ पर। और आगे देख लेते हैं, गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। कौन से आंदोलन में? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में इन्होंने इनकार कर दिया था। और अगले प्रश्न की ओर देखते हैं, थर्टी फोर, सन 1930 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध प्रसिद्ध पेशावर कांड के नायक कौन थे? तो वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली इसके नायक थे। और जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ किया गया था? तो ये नगा जनजाति के द्वारा मणिपुर में शुरू किया गया था और यहीं पर रानी गॉडिनली थी जो इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। तो ये तो थे दोस्तों टॉपिक आपके। अब हमारा अगला टॉपिक आता है गांधी इरविन समझौता, जो कि हम आज तो नहीं, अ, कल की नेक्स्ट क्लास में ज़रूर करेंगे। आज थोड़ी क्लास छोटी रहेगी दोस्तों इसी वजह से, लेकिन कल जो है कि आपकी क्लास वही 40 से 45 मिनट की रहेगी, तो उसमें हम इस चीज़ को कवर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.